चैप्र के नाम ही कर लो ना तो फीजीक से साट किया यूनित से थे नेजिमेंट मुशनलिस एक इनगेटिक अपक्स यूपीक सारी फिसेंग फागल मिल्कूल खतम नहीं तैयारी करते रहोगे इसी वज़े से हरसाल इते एस्प्रेंट बाद रहें कि लोगों के दिमाग में द इस तरह सो पुरी के मिस्टरी घतम कर दी बताइये और फिर बायो पर आ गए चालू किया आपका सत्यानास हो जाएगा बहुत सारे लोग में से इस रफतार में होता है और इंड में सुनने को मिलता है एक मैंने में सिलिबस कैसे खतम करें एक मैंने में एम चली कैसे मिलेगा ऐसे नहीं होता गाइस यदि आपके दोसो ढईसो तीन से नुमबर आ रहे हैं पूरी तहीस सो से पक्चेस सो गंटे की तयारी है इसमें मैंने वो काउन लिए है कि जब आपके क्वेश्चन गलत होते हैं तो आपको एक्स्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है मैंने यह इससाब से किया है कि फिजिक्स हैमिस्ट्री में 100-500 क्वेश्चन बायों में लोगों ने प्रॉपरली तयारी चालू कर दिये नी 2025 के लिए I am very happy about it मैंने जिन भी लोग को पुश किया कि टाइम वेस्ट मत करो अभी से तयारी चालू कर दो आप एक बहुत बड़ा थांक्यू अगले साल एक्जाम के बाद मुझे देंगे जिन लोगों ने अभी तक तयारी चालू नहीं किये जिनको पता है कि इस बार उनका गौर्णमेंट कॉलेज में नहीं होगा प्लीज टाइम वेस्ट मत करिये तयारी चालू कर दिजे ये वीडियो उन एस्पिरेंट्स के लिए जिन्होंने तयारी चालू कर दिये एक स्पेसिफिक सवाल जो ने परिशान कर रहा है वो ये है क्या कोई तरीका है जिससे मैं सिलिवर जल्दी फिनिश कर सकता हूँ without compromising on the quality of the preparation मैं इस वाले वीडियो में इसी चीज़ को cover करना चाहूँगा मैंने पहले आपको ये वाली चीज़ बताईए ठीक है मैंने आपको क्या बताए है टोटल नीट की तयारी तेईससो घंटे की है जिसमें क्योरी करीब बाराससो तीस घंटे की MCQ प्राक्टिस जिसमें मैंने आपको उता है फिजिक से मिस्टी के हर चैप्टर में 100 से 500 क्वेश्चन बायो के हर चैप्टर में 500 से 200 MCQs ये करीब 600 घंटे की और 25 आपने मौक टेस ले 25 इंटू बीस 500 घंटे के आसपास ही हो गया है ना बाराससो तीस पांसो चौतर पांसो 300 घंटे अब सवाल ये है कोई पूछता है कि सर एक चीज बताओ एक स्टूडेंट है जिसके 200 घंबर आए एक स्टूडेंट है जिसके साड़े 500 घंबर आए दोनों जनरल कैटेगरी से दोनों को गवर्मेंट कॉलेज इस बार नहीं मिलेगा है नहीं बहुत अच्छी बात है क्या दोनों के लिए तैयारी 200 घंटे की है एक आंसर है नहीं गूट क्वेश्चन तो कितने घंटे की है, क्या तैयारी को आपके करेंट लेवल के साब से कस्टमाइज क्या जा सकता है अंसर है इस ऐसे क्या जा सकता है जरा समझो नॉर्मल तयारी जैसे मैंने आपको बताया जो भी आपने class join की वहापे आपने lecture देखते हुए notes लिए है उसके अधगरा के NCRT पड़ी MCQ practice के physics chemistry का chapter है 100-500 MCQ bio का chapter है 1500-200 MCQ fair enough एक और तरीका इसी चीज़ को करने का यह हो सकता यदि आपको पता है कि कुछ chapters में आप comfortable है पूरा पूरा है करने की ज़रूरत नहीं है आपने क्या किया coaching में कल से morphology of flowering plan चालू हो रहा है या let's say वो थोड़ा दूर है biological classification कल से चालू हो रहा है एक रात पहले biological classification के जाके target batch में question लगा लिए यदि आपके 85% से ज़्यादा सही हो जाता है तो आपको lecture time करने की ज़रूरत नहीं है आप उसके बाद NCRT read कर दीजे और आपको videos देखने की ज़रूरत नहीं है या फिर classroom lecture faculty को समझा दीजे they will understand sir मुझे chapter आता है देखो मेरे से सारे questions सही होगा that is good enough आपका time बचा हमने जो ये वाला जो plan बनाया था इसके अंदर lecture वाला portion on and average आप ये समझ सकते हैं किसी भी coaching में मैंने आपको by the way बार बार ये चीज़ जरूर बोली है कि हमारा ऐसा मानना है online classes जादा तर बच्चों के लिए effective नहीं होती तो मैं आपको recommend करूँगा आप drop करें 11 से 12 में आया है याप 10 से 11 में आया है मैं आपको strongly recommend करूँगा कि please कोई classroom coaching program अपने आसफास join कर लीजे यदि आप afford कर सकते हैं obviously यदि आप afford नहीं कर सकते classroom coaching programs are expensive यदि आप afford नहीं कर सकते तो online coaching is the only option पर afford कर सकते हैं तो अपने आसफास कोई classroom coaching program join कर लेंगे that is going to be much better क्योंकि एक जगे मिली जहां पर बैठके आप properly पढ़ाई कर सकते हैं कोई ensure कर रहा है कि आप वहां पर बैठे हैं तो time pass नहीं कर रहे devices से दूर हैं कोई physically आपको पढ़ा रहा थोड़ा about 2 and 4 भी हो सकता है हमने इसी वज़े से हमारा जो जनकपुरी का center है वहां पर हमारा classroom coaching program है जिसमे 10th से 11th वाले 2 batches है 50-50 students के और dropper के 2 batches है 50-50 students के इतना ही capacity छोटा सा रखा है in fact भूत सारे हमारे जो centers है जहाँ पर classroom test series हो रही है अब वहाँ पर भी जाके बात करके explore कर सकते है कि would you want to consider classroom coaching program there पर यहाँ पर वापस आ जाईए तो मैंने आपसे कहा कि यह जो class में lecture हो रहे है 13 घंटे का यह online भी हो रहा है यह वाला time आपका यहाँ बजगया जिस chapter में आपके काफी सारे mcqs सही हो जाते है पर ऐसा हो सकता है आपको कोई chapter आसान लगता हो आपने उसके सबसे पहले mcqs किये लेसे 85% in fact 40% question सही हुए बायो का ही chapter था लेसे आपने anatomy of flowering plants के question practice किये या आपने units and measurement के question practice किये या आपने structure of item के question practice किये और पता चला 40% सही हुए उस case में क्या करना है आपको अपने normal तरीके पे आ जाना है step 1, step 2, step 3 क्या आपको समझ में आए मैं क्या बोल रहा हूँ वीडियो के comment section में मुझे बता दीजे please मुझे बताईए कि आपको ये बात समझ में आई कि normal और flipped normal तो ये होता है theory के बाद MCQ practice के flipped यदि आप आता है तो आप इस चीज़ को explore कर रहे हो कि पहले question practice कर लेता हो यदि पता चला कि question नहीं हो पारे तो theory कर लूँगा fair enough समझ में आया बिल्कुल fair enough है कोई issue नहीं है पर इसमें एक चीज़ का ध्यान रखेगा जो नालायक लोग होते हैं वो ये करते हैं कि question practice करते हैं सिर्फ question करूँगा question करूँगा question करूँगा question सही होते हैं 40% 50% और आगे बढ़ते जाते हैं कि कोई बात भी question तो हो गए और एक और टाइप नालायकी होती सिर्फ theory कर लेता हो भी question बाद में कर लूँगा जन्वरी फर्वरी में जन्वरी फर्वरी आता नहीं है आपको ये ध्यान रखना है कि mindless question practice नहीं करना है जब question गलत हुआ मैंने पहले वाले वीडियोस में भी बताया है आपको गलत question का explanation देखना है हम इस वज़े से target batch में बहुत जादे मेनत करते हैं कि आपको हर question के साथ explanation मिले जब तक आप गलत question का explanation नहीं देखेंगे आपकी understanding develop नहीं होगी आपको नहीं समझवाएगा कहां पे गडबड हो रही है कहां पे मेनत करनी है और दूसरी जो problem है theory के साथ यदि आप MCQ practice नहीं करें तो आपको theory समझ में नहीं आई है तब तक आपने सिर्फ अंग्रेजी पढ़िये तो theory के साथ MCQ करना है जब question गलत होता है इस वाली side पे तो आपको वापिस जाके explanation देखने के आप वापिस जाके theory पढ़नी है theory और MCQ practice का combination रहेगा मैंने जितने topper के videos डाले है उसमें कोई भी ऐसा नहीं होगा जो आपको बुर रहोगा सिर्फ MCQ करना हो selection हो जागा नहीं MCQ करोगे और MCQ के साथ उससे पहले theory पढ़िया गलत हुआ अब फिर आपने theory पढ़िया और MCQ किये तो आपका correct percentage इंप्रूव होगा और उससे आपका selection होगा राइट अब इस सारी चीज़ को flick वाली चीज़ को कैसे execute करना है मैं आपको इस वाले वीडियो में ये बताना चाहता हूँ है ना तो एक बार इसे हटा देते हैं है ना और देखिए आप क्या करो बहुत simple है physics, chemistry और bio में कित्ते कित्ते chapter है physics में 28 है bio के अंदर 35 है और यहाँ पे 22 है including two chapters of P block elements है ना अब आप क्या करो 28 chapter को हर एक को ऐसे सोच लो कि let's say इसमें आपने कहा कि मुझे इसमें 22 chapter normal format में पढ़ने और 6 chapter flip format में पढ़ूँगा इसमें आपने कहा 22 में से आपने कहा कि 17 chapter normal format में पढ़ने और 5 chapter flip format में पढ़ूँगा है ना सही है ये 32 में से आपने कहा कि 12 चैप्टर नॉर्मल फॉर्मैट में पढ़ने और 20 चैप्टर फॉर्मैट में पढ़ूंगा यह रख फॉर्मैट का मतलब आप पहले question practice करेंगे यदि आपके question 85% से ज़्यादा सही हो गए तो सबसे पहले वाला काम ये कर लीजे मुझे एक काम करिए वीडियो के comment section में बता दीजे इसमें से कित्ते आपके normal और कित्ते flipped है इस वाले का बता दीजे कित्ते normal और कित्ते flipped है और इस वाले का बता दीजे कित्ते normal और कित्ते flipped है उससे आपको लग जाएगा कि कित्ता time बचाएगा जित्ते भी flipped है उसको आप 13 से multiply कर लीजिए उतने घंटे आप 2300 में से हटा सकते हैं ठीक है तो वो एक plan हो सकता है जो आप target कर सकते हैं कि let's say आपके ये total मिला कि flipped वाले जो है ये करीब 40 chapter तो 40 into 13 520 घंटे आपके बच गया out of 2300 तो 1800 घंटे की तयारी हो गई आप उसको significantly जल्दी finish up कर सकते हैं मैं इसका मतलब ये निये मैं कह रहा हूँ कि आपने किया question ऐसा हो सकता है 40% 40% सही हुए तो आपने फिर सारी चीज़े करी यदि टाइम बचाने का तरीका है तो वो ये है कि आपने पहले question practice किया significant question सही होगा है तो उसकी जो detail lectures है आप physically classroom में जा रहे या फिर आपको ये online coaching करें तो उस चीज़ को आप ignore कर सकते हैं एक और तरीका है जो महाँ पापी तरीका है लोग इना पन्ने बलटते है syllabus हो गया syllabus हो गया syllabus हो गया syllabus हो प्लीज वैसे मत करिए मैं आपको सच में syllabus बहुत जल्दी करना है याने इस चाहिए पागल हो बिल्कुल खतम नियुक्त तैयारी करते रहोगे इसी वज़े से हरसा लिते है आप बढ़ रहे कि लोगों के दिमाग में घुसा होता है जल्दी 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 कर लूगा एंट तक बेट करते हैं इस तरह से प्रेपरेशन कर लेते हैं फिर तरह से पूरी केमिस्ट्री शकाइए मैं जल्दी फिर केमिस्ट्री से बाताय। अ फिर नियुक्त पर आ गये चलूगिया देल्दी अ आपका सत्यानास हो जाएगा बहुत सारे लोग में इस रफ्तार में होता है और एंड में उन्हें सुनने को मिलता है एक मैंने में सिलिबस कैसे खतम करें एक मैंने में एमसली कैसे मिलेगा ऐसे नहीं होता गाइस यदि आपके 200, 200, 300 नुमबर आ रहा है पूरी 2300 से 2500 गंटे की तैयारी है इसमें मैंने वो काउन लिए है कि जब आपके क्वेश्चन गलत होते है तो आपको एक्स्रा क्वेश्चन प्राक्टिस करना है मैंने ये इससाब से किया है कि फिजिक चेमिस्ट्री में 100-500 क्वेश्चन बायो में 500-200 क्वेश्चन और फ्लिप करके आप टाइम बचा सकते हैं मैंने आपको बताया जब क्वेश्चन बहुत जादा गलत हो नहीं नॉर्मल पर आजाए नहीं तो आपका ये वाला टाइम बचा इससे आप 500-500 गंटे बचा सकते हैं यह दिए आपका बहुत अच्छा इस बार तैयारी ता 500-500 नंबर आपके आ रहे है ठीक है मैंने आपको जो एग्जाजरेटर तरीका बताया बाद चैप्टर के नाम बोल दिया है उस तरह से प्लीज गाई सत्यानास हो जाएगा वो सम्मत करेगा मैंने इस वाले वीडियो में आपको specifically इस वाले question का answer करने की कोशिश किया है कि depending on how much score you got this time आपका कितना comfort है चैप्टर जो है 82 चैप्टर physics chemistry biology में उसके basis में is there a way you can save time and consequently give that time into mcq practice and testing हमारी regular testing आपकी 16 जून से चालू हो रही है मैं जानता हूँ काफी सारे students अपने से ये बोलेंगे मैं ready नहीं हो और मैं जानता हूँ काफी सारे students बोलेंगे कोई बात नहीं गरबरी तो होगी थोड़े number कमी तो आएंगे experience होगा सीखेंगे और testing का डर खतम हो जाएगा आपको decide करना है आप किस side पे है हम लोगों ने इस time पे 110 center से जादा पे needprep.com की classroom test series अभी available है आप उसे join कर सकते हैं और मैंने जैसा आपको बताया है मैंने आपको एक तरीका बता दिया है कि कैसे आप time बचा के जादा MCQ practice जादा testing में डाल सकते हैं hopefully students इस वीडियो से आपको clarity आ गई होगी मुझे वीडियो के comment section ने पूछ रीजे यदि आपको इसमें कुछ भी अभी भी confusion है I would be happy to answer but this is the only way I think time can be said बाकी जो तरीके होते हैं जो बताया जा रहे होते हैं मुझे नहीं आते हैं मुझे नहीं लगता कि वो effective होता है ठीक है बच्चो